हेलो फ्रेंड्स दिव्या की रसोई वेलकम स्यू इन माई विलेज्च आज हम बनाएंगे सबसे आसान तरीके से हांडी मटन जिसके लिए हमें चाहिए हाफ केजी मटन नमक हल्दी पाउडर खड़े बसाले लाल मिल्च तेश पत्ता छोटी लाइची बड़ी लाइची दाल चीनी अद्रक लैसन का पेस्ट गरम मसाले लाल मिल्च पाउडर कटे हुए प्याज 350 ग्राम एक मीडियम साइज हांडी कुछ खड़े लैसन जो आपशनल है सबसे पहले हांडी को दूल के अच्छे से सुखा ले जो मैंने पहले से सुखा के रख लिया था अब मैंने इसमें हंडी टैमल मस्टर डाल डाल दिया है हांडी में अच्छे से तेल को मिक्स कर देंगे अब खड़े मसाले डाल देंगे लाल मिल्च तेश पत्त, दाल चीनी, बड़ी लाची और छोटी लाची अब कटिंग में प्याल दाल देंगे तो तेश पून अज्रेगला से लाची और दाल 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 तेश पून अज्रेगला से पेस्ड अत्राकरद का पेस्ट अब साथ दाल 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 देंगे अब एक साथ सबको मिक्स कर देंगे स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और एक बर और हिला लेंगे अब इसमें दू टेबलिस्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे टू टेबलिस्पून गरम मसाला डाल देंगे टेबलिस्पून ट्रक चिली पाउडर खड़ा लैसून यह आप्शनल है अब एक साथ सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह देखें यह देखें कितनी अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है अब एक फानी डालें मीडियम फ्लेम पर इसे एक घंटे के लिए डखकर रख देंगे अब हर 15 मिट में इसे चलाते रहेंगे ताकि यह नीचे से कहीं पकड़ना लें जब लगी ग्रेवी बहुत गाड़ी हो गई है तो उसमें एक कप पानी और और एट कर देंगे हम और अच्छे से चला देंगे और पंदर मिट के लिए से हम ठक का और पका देंगे जब तक हमारा मटन गल न जाए अब गैस आफ करके हंडे को उता लेंगे यह देखिए हमारा मटन मन के तयार है अब इसे गरम गरम रोटी या लिट्टी के साथ आफ साफ कर सकते हैं यह कर सकते हैं तरभ ज़ियोग तिर दे प्मानल आप स्वेड़ प्रमयदों यह थालन। प्रमयदों यह थालन। प्रमयदों यहां लुटन